नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में। जैसा कि आप जानते ही हैं, हम भारत की नदियों का अध्ययन कर रहे हैं। तो हमने जो हिमालयी नदियां हैं उनको पढ़ लिया है। आज की इस वीडियो में हम प्रायद्वीपीय जो नदियां हैं उनको पढ़ेंगे। तो प्रायद्वीप में जितनी भी नदियां पाई जाती हैं उनका सारा अध्ययन हम इसी वीडियो में करेंगे। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें और आपने अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लें और वीडियो को लाइक भी कर लें। तो आज की इस वीडियो में हम प्रायद्वीपीय भारत की जितनी भी नदियां हैं उनको देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और देखते हैं एक एक करके सारी नदियों को। पहले तो आप ये देख लीजिए कि भारत की जो अपवाह तंत्र है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करा गया है। पहला हिमालयी अपवाह तंत्र, दूसरा प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। तो जो हिमालयी अपवाह तंत्र है उसमें सिंधु नदी, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी आती हैं। इन तीनों नदी को हमने पढ़ लिया है। अब जो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र है उसमें यहाँ से लेके यहाँ तक की नदियाँ आती हैं। तो वो नदियाँ पढ़नी हमारी बाकी रह गई हैं, उनको हम आज देख लेंगे, सारी नदियों को देख लेंगे, उनकी जो सहायक नदियाँ हैं उनको भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए ये कुछ नदियाँ हैं जो हमें पढ़नी है। लूनी, साबरमती, माही नदी, नर्मदा नदी, तापी नदी, गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा, कावेरी, ठीक है, ब्रह्म ब्राह्मणी, दामोदर। अच्छा, इसमें कुछ नदियाँ जो ऐसी हैं जो इधर आपकी अरब सागर में गिरती हैं और कुछ ऐसी हैं जो बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, ठीक है, कुछ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, कुछ अरब सागर में गिरती हैं, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके सबको देखते हैं। पहले हम देख लेते हैं कि अरब सागर में कौन सी नदियाँ गिरती हैं, फिर हम देखेंगे बे ऑफ बंगाल मतलब बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदियाँ गिरती हैं। तो देखते हैं, पहले हम थोड़ी सी भूमिका देख लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। देखिए, दक्षिणी भारत में बहने वाली नदियों को ही भूगोल की भाषा में प्रायद्वीपीय भाषा की प्रायद्वीपीय भारत की नदी तंत्र कहते हैं। जो भारत की भा सॉरी भारत में बहने वाली जो नदियां हैं उसमें भूगोल की भाषा में प्रायद्वीपीय भारत की नदी तंत्र कहा जाता है, जो दक्षिणी भारत में बहती हैं, ठीक है। सामान्यतः प्रायद्वीपीय भारत में अनेक छोटी छोटी व बड़ी नदियां आती हैं, जिसमें से इन नदियों को दो भागों में बांटा गया है। एक वह जो अरब सागर में जाकर मिलती हैं, ठीक है, या मुहाना बनाती हैं। दूसरा वह जो बंगाल की खाड़ी में जाकर डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। बंगाल की खाड़ी में बना जाकर क्या बनाती हैं, डेल्टा, और अरब सागर में अगर गिरेंगी तो वो ज्वार नद मुख बनाएंगी, ठीक है, एस्चुरी बनाती हैं, वो डेल्टा नहीं बनाती हैं, ठीक है। उनका मुहाना या तो अरब सागर में होगा या डेल्टा बे ऑफ बंगाल में होगा, बंगाल की खाड़ी में होगा। अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ नर्मदा, तापी, माही, साबरमती और लूनी हैं, ठीक है। नर्मदा, तापी, माही, साबरमती और लूनी नदियाँ जो हैं वो अरब सागर में गिरती हैं। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, पेनार, दामोदर, महानदी और स्वर्ण रेखा नदी आती हैं।
ठीक है, तो हमने समझ लिया जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हैं वो कुछ अरब सागर में गिरती हैं और कुछ जो है वो बे ऑफ बंगाल में, मतलब बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। मैंने यहाँ पे आपको बता भी दिया, डिस्क्राइब भी कर दिया कि नर्मदा, तापी, माही, साबरमती जो है वो बे ऑफ बंगाल में गिरी, सॉरी अरब सागर में गिरेंगी। बाकी कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, पेन्नर, दामोदर, ये कुछ नदियाँ हैं जो बे ऑफ बंगाल में आती हैं। तो चलिए देखते हैं एक एक करके अपनी सारी नदियों को। पहले हम देख लेते हैं अरब सागर की नदियाँ, ठीक है। अरब सागर में, अरब सागर में मिलने वाली जो नदियाँ हैं उनको देखते हैं, जिसमें पहले नंबर पे आपकी आती है नर्मदा नदी, ठीक है। नर्मदा जो है वो अरब सागर में गिरती है, ठीक है। अब देखते हैं इसको। ये है नर्मदा नदी का मैप, यहाँ पे आपको दिख रही होगी नर्मदा, ठीक है। ये तापी के ऊपर जो दिख रही है ना, ये नर्मदा है, ये नर्मदा रिवर है। तो ये जो है यहाँ से शुरू होगी और ऐसे अरब सागर में गिरेगी, ठीक है। ये अरब सागर है, ये बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है, और नीचे इंडियन ओशियन है, ठीक है, हिंद महासागर है। तो ये जो है आपकी नर्मदा है। और क्लियर अगर आपको दिखाऊं तो ये देखिए, इसमें और क्लियर तरीके से आपको दिख जाएगा, ये नर्मदा नदी है, ऐसे जा रही है और अरब सागर में गिर जा रही है। तो चलिए पढ़ लेते हैं नर्मदा नदी के बारे में। देखिए, इस नदी का उद्गम अमरकंटक के ए एक हज़ार सत्तावन मीटर की ऊंचाई में स्थित पश्चिमी ढाल से होता है। तो कहाँ से होता है इसका उद्गम? अमरकंटक के एक हज़ार सत्तावन मीटर की ऊंचाई में स्थित पश्चिमी ढाल से होता है। भौगोलिक दृष्टि से यह नदी विंध्याचल सतपुड़ा श्रेणी के माध्यम से होकर बहती है। विंध्याचल और सतपुड़ा श्रेणी के माध्यम से होकर बहती है। यह नदी भारत के तीन राज्यों मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से होकर बहती है, ठीक है। आपको याद रखना है कौन कौन से तीन राज्य हैं, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। ये इंपॉर्टेंट नदी है, इसको अच्छे से पढ़ें आप। से होकर बहती है। इस नदी की कुल लंबाई जो है वो 1312 किलोमीटर है। नर्मदा नदी जबलपुर के पास भेड़घाट की चट्टानों को काटकर धुआंधार जलप्रपात जलप्रपात का निर्माण करती है। कौन से जलप्रपात का निर्माण करती है? धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। आपसे पूछा जाए कि धुआंधार जलप्रपात कौन सी नदी पे है, आप टिक कर देना नर्मदा नदी पे है, ठीक है। नर्मदा नदी की सहायक नदी ना के बराबर है, मतलब इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो नहीं हैं, बहुत कम हैं। जो कि सहायक नदियाँ उनकी लंबाई ओरिसन 300 किलोमीटर को छोड़कर कोई भी सहायक नदियाँ 200 किलोमीटर की लंबाई से ज़्यादा नहीं है। मतलब एक नदी है ओरोसिन, उसकी लंबाई 300 किलोमीटर है, बाकी सब 200 किलोमीटर की छोटी छोटी नदियाँ हैं, सहायक नदियाँ हैं, बाकी नहीं है। नर्मदा एक ऐसी नदी है जो भ्रंश घाटी के माध्यम से बहती है। भ्रंश घाटी मैंने आपको बताया था क्या होता है, ठीक है, पहले वीडियो में बता रखा है, तो अगर आपको नहीं पता है तो वहाँ जाके देख सकते हैं। नर्मदा जो है वो भ्रंश घाटी में बहती है और यह नदी खंबात की खाड़ी में अपना मुहा, मुहाना या एस्चुरी बनाती है, ठीक है। सॉरी, खंबात की खाड़ी में क्या बनाएगी? अपना मुहाना या एस्चुरी बनाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है हमारा तापी नदी या ताप्ती नदी। तो हमने नर्मदा देख ली है, नेक्स्ट है हमारी तापी नदी, ठीक है। तापी नदी का मैप देख लेते हैं पहले, उसके बाद इसका व्याख्या देखेंगे। तो इसका जो मैप है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे, नर्मदा के ठीक नीचे तापी नदी है यहाँ पे, ठीक है। ये जो है तापी नदी है, ये इस तरह से आ रही है और ये कहाँ जा रही है, अरब सागर में अपना मुहाना बनाएगी, ठीक है। ये आपने देख लिया, तापी नदी है, ये इस तरह से आ रही है, आप मैप में देख सकते हैं। वैसे आपने, मैंने आपको हमेशा सजेस्ट यही करा है कि आप जब भी इस तरह की कोई भी क्लास लें जियोग्राफी की, तो अपने साथ एटलस रखें, ठीक है। एटलस एक ज़रूर रखें, तो आप उसमें अपना टिक कर सकते हैं या चिन्ह बना सकते हैं। तो ये तापी नदी होगी, इसको हमने देख लिया, नर्मदा के जस्ट नीचे है और गोदावरी के जस्ट ऊपर है, ठीक है। ये रही इसकी थ्योरी, थ्योरी पढ़ लेते हैं। देखिए, तापी नदी भारतीय उपमहाद्वीप में एक महत्वपूर्ण नदी है। यह नदी पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग में उत्तरी महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों से होकर बहती है। कौन से? उत्तरी महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों से होकर ये बहती है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। इस नदी का उद्गम सात सौ बासठ मीटर की ऊंचाई पर सतपुड़ा पहाड़ियों से होता है। कहाँ से होता है? सात सौ बासठ मीटर की ऊंचाई पर सतपुड़ा पहाड़ी से होता है, जो कि मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से मुल्ला मुल्ताई के पास है। कहाँ पे है? मुल्ताई के पास है। कौन से जिले में? बैतूल जिले में। बैतूल जिले के मुल्ताई के पास में है, मध्य प्रदेश में, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, बैतूल जिले के मध्य प्रदेश से ये नदी जो है निकलती है सतपुड़ा पहाड़ियों से, ठीक है, सतपुड़ा पहाड़ियों से। ये किसी झील वगैरह से नहीं निकलती हैं, ये सदाबहार जल इसमें रहे ऐसी नदियाँ नहीं हैं। जब बारिश होती है तब इनमें जल पाया जाता है, वैसे इनमें जल नहीं पाया जाता है, क्योंकि ये प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय जो पठार है वहाँ से निकलती हैं, ठीक है। इस नदी की कुल लंबाई जो है वो 724 किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र लगभग बासठ हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर है। जिसका अपवाह क्षेत्र है वो बासठ हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर है। बाकी जो लंबाई है इसकी वो 724 किलोमीटर है, ठीक है। पूर्णा नदी तापी नदी की एक उपनदी है। पूर्णा नदी जो है वो तापी नदी की एक उपनदी है, जो भारत के मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र राज्यों से बहने वाली एक नदी है। इसके अलावा तापी की एक प्रमुख सहायक नदियों में मिंधोला, गिरना, पंजार, बादूर, बोरी, आनेर है, ठीक है। ये छोटी छोटी नदियां हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपके सामने डिस्कस करी जा रही है, जो हमेशा पेपर में पूछी जाएंगी, पूछी जाती रही हैं।
यह नदी गुजरात के सूरत डूमस नामक स्थान पर खंबात की खाड़ी में मिल जाती है, ठीक है। ये भी कहाँ जाती है? खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। ये नदी गुजरात के सूरत नामक स्थान पर खंबात की खाड़ी में मिल जाती है, मतलब अरब सागर में गिर जाती है। नेक्स्ट है हमारा लूनी नदी, ठीक है। लूनी नदी, लूनी नदी को देख लेते हैं। ये रही आपकी लूनी नदी, मैप में आप देख ही पा रहे होंगे, ये है लूनी नदी, ठीक है। नर्मदा के ऊपर आप देखेंगे तो लूनी नदी आपको दिखेगी। ये आप अपने माइंड में जो है ना वो मैप बना लें, ताकि आपको कभी भी एटलस बनाने, एटलस को देखने की या मैप में देखने की ज़रूरत ना पड़े। नर्मदा के नीचे तापी और नर्मदा के ऊपर लूनी, ठीक है। इस तरह से आप अपने माइंड में मैप बनाते हुए चलें। तो आपने लूनी नदी की लोकेशन जो है उसको देख लिया। अब नेक्स्ट देखते हैं इसकी थ्योरी को। देखिए ये है इसकी थ्योरी। लूनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? अजमेर के पास पुष्कर घाटी आरावली पर्वत से होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। इसका उद्गम कहाँ है? अजमेर के पास पुष्कर घाटी आरावली पर्वत से होता है। इसकी कुल लंबाई लगभग 320 किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र लगभग सैंतीस हजार वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी है? 320 किलोमीटर है। और इसकी सहायक नदियों में जावाई नदी, सुकड़ी नदी, गुहिया नदी, बाड़ी नदी, जोजारी नदी प्रमुख हैं। ये कुछ नदियाँ हैं इसकी जो सहायक नदी हैं, ठीक है। जावाई नदी, सुकड़ी नदी, गुहिया नदी, बाड़ी नदी और जोजारी नदी। ये भारत के दो राज्यों राजस्थान और गुजरात में बहती है। कितने राज्यों में बहेगी? गुजरात और राजस्थान में। ये कच्छ के रण अरब सागर में विलुप्त हो जाती है। कच्छ के रण में अरब सागर जो है वहाँ पे विलुप्त हो जाती है, ठीक है। तो हमने देख लिया लूनी नदी के बारे में। नेक्स्ट है हमारी माही नदी, ठीक है। माही नदी इंपॉर्टेंट नदी है, इसके बारे में देखते हैं। देखिए मैप देख लीजिए आप कहाँ पे है माही, ये रही आपकी, ठीक है। नर्मदा के जस्ट ऊपर आपको माही मिल जाएगी, ठीक है। ये माही नदी है, यहाँ पे देख रहे होंगे आप लोकेशन, ये ये माही नदी है, ठीक है। चलिए माही नदी के सारे पॉइंट्स जो हैं उनको देख लेते हैं। देखिए माही नदी जो है, माही नदी पश्चिम भारत की एक प्रमुख नदी है, ठीक है ना। माही नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के धार जिले के समीप भिंड ग्राम के विंध्याचल पर्वत श्रेणी में हुआ है। ये आपको याद रखना है, उद्गम आपको हमेशा याद रखे रहना है कि किस शहर में और किस गांव में किस राज्य में हुआ है। तो माही नदी का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश के धार जिला, मध्य प्रदेश का धार जिला और उसके समीप मिंड, मिंडा जो ग्राम है, मिंडा ग्राम विंध्याचल पर्वत श्रेणी से हुआ है, ठीक है। विंध्याचल जो पर्वत श्रेणी है उससे इसका उद्गम हुआ है। ग्राम कौन सा है? मिंडा, और जिला है धार और राज्य है मध्य प्रदेश। और इसकी कुल लंबाई जो है वो 560 किलोमीटर है, ठीक है। 560 किलोमीटर इसकी लंबाई है।
और इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो कौन कौन सी हैं उसको देख लेते हैं। इसकी सहायक नदी, नदियों में सोम, जाखम, चाप, अनास, मोरेन, ईरू प्रमुख हैं। कौन कौन सी हैं? सोम, जाखम, चाप, अनास, मोरेन और ईरू। अगर कभी आपसे पूछा जाए तो आप इनको याद रखें और टिक करके आ जाएँ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटने वाली भारत की एकमात्र नदी है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार पेपर में पूछा गया है कि कौन सी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, तो वो माही नदी है आपकी, ठीक है। माही नदी कर्क रेखा को, कर्क रेखा को दो बार काटने वाली मात्र एकमात्र नदी है, ठीक है। और ये कहाँ गिरती है? ये खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है, ठीक है। खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। खंबात खाड़ी मतलब अरब सागर में गिरेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपकी साबरमती, ठीक है। साबरमती नदी, इसको देख लेते हैं। लोकेशन देखते हैं पहले, इसकी लोकेशन कहाँ है। लोकेशन ये है, माही नदी के जस्ट ऊपर मिलेगी साबर नदी, ये इस तरह की, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, ये साबर नदी है, साबरमती नदी है। इसको देख लेते हैं। देखिए इसका उद्गम जो है उसको देखते हैं पहले। इस नदी का उद्गम राजस्थान के उदयपुर जिले में आरावली पर्वत से होता है। कहाँ से होता है? राजस्थान के उदयपुर जिले में आरावली पर्वत से होता है। इसकी कुल लंबाई 320 मीटर है, ठीक है। इसकी कुल लंबाई जो है 320 मीटर है। अपवाह क्षेत्र तीन सॉरी तीस हज़ार छः सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। अपवाह जो क्षेत्र है वो उसका तीस हज़ार छः सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। टोटल लंबाई इसकी 320 किलोमीटर है। साबरमती नदी की सहायक नदियाँ जो हैं वो उनको देख लेते हैं। सहायक नदियाँ इसकी कौन सी हैं? सई नदी, ठीक है, बाकाल नदी, ब, बत, बतख नदी, सई नदी, हरनाव नदी, हरनाव नदी, गुईगुई नदी, हथमती नदी, मेसब नदी, मझम नदी, खारी नदी और मोहर नदी। ये कुछ नदियाँ हैं जो इसकी सहायक नदी हैं। इसमें सेई दाएँ तट की सहायक नदी है, ठीक है। सेई जो है वो दाएँ तट की सहायक नदियाँ हैं। इसमें पूछ लिया जाता है दाएँ तट की सहायक नदी कौन सी है और बाएँ तट की कौन सी है, तो आपको बताना होता है। मतलब लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं, ये बताना होता है। अन्य सभी नदियाँ जो है वो कौन सी हैं? बाएँ तट की हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ये दो भारत के, ये दो भारत के दो राज्यों राजस्थान और गुजरात में बहती है। ये नदी है ना वो भारत के दो राज्यों में बहती है, राजस्थान और गुजरात में। और ये भी कहाँ गिरती है जाके? खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, मतलब अरब सागर में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखते हैं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ। अभी तक हमने कौन सी देखी? जो अरब सागर में नदियाँ गिर रही थी उनको देखा। अब हम देखेंगे बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ। तो अरब सागर की नदियाँ जो हैं वो हो गई हैं, अब बंगाल की खाड़ी में हम गिरने वाली नदियों को देखते हैं। तो चलिए आगे एक एक करके सबको देखते हैं। इसमें हमारी पहली नदी जो है वो है गोदावरी, ठीक है। गोदावरी मोस्ट इंपॉर्टेंट नदी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट।
ठीक है, हर बार पेपर में इससे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और इस बार भी पूछे ही जाएँगे। तो चलिए देखते हैं। इसकी लोकेशन आप देख लें अच्छे से। ये है गोदावरी, गोदावरी जो रिवर है उसकी लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट रुकिए। ये देखिए, यहाँ पे इसकी लोकेशन ये पाई जाएगी। ठीक है, ये यहाँ पे गोदावरी की लोकेशन है। ठीक है, यहाँ से ऐसे निकलती है और इधर बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है। ठीक है, यहाँ से आएगी और बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाएगी ये। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो हमने लोकेशन देख ली, अब देखते हैं इसकी थ्योरी। देखिए, गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी व पवित्र नदी है। मैंने आपको बोला था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि दक्षिण भारत की सबसे लंबी और सबसे पवित्र नदी मानी जाती है यहाँ पे। ठीक है, इसका उद्गम स्थल महाराष्ट्र के नासिक जिले त्र्यंबकम नामक स्थान पर है। कहाँ पे है? त्र्यंबकम नामक स्थान पर है नासिक, महाराष्ट्र का जो नासिक है वहाँ, जो पश्चिमी घाट से लगभग एक हज़ार सड़सठ मीटर की ऊंचाई से निकलती है। एक हज़ार सड़सठ मीटर की ऊंचाई से निकलती है। इस नदी की लंबाई एक हज़ार चार सौ चौंसठ किलोमीटर है। एक हज़ार चार सौ चौंसठ किलोमीटर है इसकी लंबाई। ठीक है, जो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदियों में से एक है। ठीक है, सबसे लंबी नदी है ये। इसका अपवाह क्षेत्र जो है वो लगभग तीन लाख तेरह हज़ार वर्ग किलोमीटर है। गोदावरी नदी भारत महाराष्ट्र, भारत में महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य में बहती है। कहाँ कहाँ बहती है? महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बहती है। ठीक है, और इसका उद्गम कहाँ है? नासिक में। और गिरती कहाँ है? बे ऑफ बंगाल में जाके गिरेगी। ठीक है, बंगाल की खाड़ी में जाके गिरेगी। नेक्स्ट देखते हैं, गोदावरी की कुछ सहायक नदियाँ हैं, उनको भी देख लेते हैं। गोदावरी की कुछ सहायक नदियाँ हैं जो इंपॉर्टेंट हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से, उनको देखते हैं। इसमें है बैनगंगा। ठीक है, बैनगंगा जो है वो इंपॉर्टेंट है। बैनगंगा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के अंतर्गत आने वाले मुंडारा गांव से होता है। कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के अंतर्गत आने वाले मुंडारा गांव से होता है। ठीक है, मुंडारा गांव के पास स्थित रजोला ताल, रजोला ताल से बैनगंगा नदी का एक कुंड से निकलती है। जो रजोला ताल है वहाँ एक बैनगंगा नदी जो है एक कुंड से निकलती है। बैनगंगा नदी कुल लंबाई, इसकी जो कुल लंबाई है इसकी जो कुल लंबाई है वो पाँच सौ उनहत्तर किलोमीटर है। पाँच सौ उनहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। इसका अपवाह क्षेत्र जो है वो लगभग लगभग जो है इसका तैंतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है। तैंतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्या है इसका अपवाह क्षेत्र है। और इसकी प्रारंभिक प्रवाह क्षेत्र में चट्टानें आती हैं, लेकिन बाद में ये विस्तृत मैदान का निर्माण करती है। ये नदी आगे चलकर गोदावरी में मिल जाती है, ठीक है। तो ये बैनगंगा जो है वो गोदावरी में आगे मिल जाती है। इसकी लंबाई कितनी है? पाँच हज़ार छः सौ उनहत्तर किलोमीटर है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारी मांजरा नदी, मांजरा रिवर। तो मांजरा रिवर जो है, मांजरा एक नदी है जो तीन राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना से होकर बहती है। कहाँ से होकर बहेगी? महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना से होकर बहती है। इसे बंजारा के नाम से भी जाना जाता है। इसे और किस नाम से जाना जाता है? बंजारा के नाम से भी जाना जाता है। ये नदी महाराष्ट्र राज्य में भिंड जिले के पतोडा, ठीक है, भिंड जिले के पतोडा तालुका में बालाघाट पर्वत श्रृंखला से निकलती है। ये गोदावरी नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, ठीक है। गोरा गोदावरी नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है और ये कहाँ से निकली निकलती है? भिंड जिले के पटोदा तालुका में बालघाट है, बालाघाट, वहाँ से निकलती है पर्वत श्रृंखला से। यह नदी लगभग 720 किलोमीटर है, किलोमीटर की लंबी है, ठीक है। शुरू में ये पूर्ववर्ती चैनल भिंड उस्मानाबाद और भिंड लातूर जिले की सीमा बनाती है, ठीक है। एक पूर्वी चैनल भिंड उस्मानाबाद और भिंड लातूर जिले की सीमा बनाती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है प्राणहिता नदी, ठीक है। प्राणहिता नदी ये गोदावरी की एक प्रमुख सहायक नदी है। इस नदी का प्रारंभ वर्धा नदी, बैनगंगा नदी के मिलन स्थल संगम से होता है, ठीक है। किसके किसके संगम से होता है इसका आ, मिलन निर्माण जो है वो प्रारंभ वर्धा और बैनगंगा नदी के मिलन से इसका निर्माण होता है। इस नदी की कुल लंबाई एक हज़ार एक हज़ार सॉरी एक सौ तेरह किलोमीटर है। कुल लंबाई जो है उसकी एक सौ तेरह किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र जो है इसका एक लाख वर्ग किलोमीटर है। और ये नदी प्रमुख रूप से महाराष्ट्र और तेलंगाना में बहती है, ठीक है, महाराष्ट्र और तेलंगाना में बहती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है इंद्रावती, ठीक है। इंद्रावती नदी का उद्गम भारत के उड़ीसा राज्य के कालाहांडी जिले रामपुर थ्युआ थ्युआमूल से होता है। कहाँ से होता है? उड़ीसा राज्य के कालाहांडी जिले रामपुर यू यूँ सॉरी थियुआ मूल से होता है। रामपुर के थियुआ मूल से होता है इसका उद्गम, ठीक है। इस नदी की कुल लंबाई जो है 390 किलोमीटर है। 390 किलोमीटर ये लंबी नदी है। इस यह नदी दो राज्यों, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से होती हुई बहती है, ठीक है। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से होकर बहती हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में इसका प्रवाह बस्तर, दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर ज़िले में होता है। यह नदी गोदावरी की सबसे बड़ी सहायक नदियों में से एक है, ठीक है। गोदावरी की सहायक जितनी नदियाँ हैं उनमें से सबसे बड़ी नदी है ये। ये नदी बस्तर के जगह जगदलपुर से लगभग अड़तीस किलोमीटर की दूरी चित्रकूट जलप्रपात का निर्माण करती है, जिसे भारत का नियाग्रा भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, याद रखना है। अड़तीस किलोमीटर की दूरी पर चित्रकूट जलप्रपात का निर्माण करती है, ठीक है, जिसे भारत का नियाग्रा वाटरफॉल भी कहा जाता है। दंतेवाड़ा जिले के भद्रकाली में इंद्रावती नदी गोदावरी नदी का संगम होता है, ठीक है। दंतेवाड़ा जिले में भद्रकाली में इंद्रावती और गोदावरी नदी का संगम होता है। गोदावरी नदी विस्तृत डेल्टा बनाते हुए कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। इंपॉर्टेंट नदी है, पॉइंट याद रखें आप। नेक्स्ट है हमारी नंबर टू माही नदी, ठीक है। वो गोदावरी नदी थी और ये सारी गोदावरी की सहायक नदियाँ थी। अब दूसरी है हमारी महानदी। महानदी को देख लेते हैं। देखिए महानदी कहाँ है हमारी, ये रही मैप पे आपको लोकेशन दिखा दूँ, ये है महानदी, ठीक है, ये महानदी है। और गिरेगी कहाँ? बे ऑफ बंगाल में। देखते हैं महानदी को। देखिए महानदी का उद्गम भारत के छत्तीसगढ़ राज्य के धमतरी जिले के सिबहा पहाड़ी से होता है। महानदी का उद्गम भारत के छत्तीसगढ़ राज्य के धमतरी जिले के सिबहा पहाड़ी से होता है। यह नदी छत्तीसगढ़ की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है, ठीक है। ये नदी जो है वो छत्तीसगढ़ की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है। इसका प्रवाह भारत के दो राज्यों छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से होता है। छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से होती हुई ये जाती है। इसकी कुल लंबाई लगभग आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर है। अब अपवाह क्षेत्र जो है इसका एक लाख बत्तीस हज़ार किलोमीटर है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब महानदी की कुछ प्रमुख सहायक नदियां हैं, उनको भी देख लेते हैं, ठीक है, कि कौन कौन सी सहायक नदियां हैं। तो चलिए देखते हैं। इसकी सहायक नदी जो है वो शिवनाथ नदी है। पहली नदी शिवनाथ है। शिवनाथ का उद्गम पान बरस की पहाड़ी से होता है। कहाँ से होता है जी? पान बरस की पहाड़ी से होता है। इस नदी की कुल लंबाई लगभग 290 किलोमीटर है और शिवनाथ नदी का संगम छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले के शिवरी नारायण के पास महानदी से होता है, महानदी में महानदी में होता है, ठीक है। कहाँ होता है? शिवनाथ नदी का उद्गम जो है कहाँ, संगम कहाँ है? छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले के शिवरी नारायण के पास महानदी में हो जाता है। मतलब ये अंततः कहाँ मिल जाती है? महानदी में जाके मिल जाएगी, ठीक है। और उद्गम कहाँ है? पान बरस की पहाड़ी से होता है।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हसदेव नदी, इंपॉर्टेंट नदी है हसदेव नदी। हसदेव नदी का उद्गम कहाँ है? छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले के देवगढ़ पहाड़ी से होता है। तो हसदेव नदी का उद्गम जो है वो देवगढ़ पहाड़ी से होता है, देवगढ़ पहाड़ी से होता है, ठीक है। और इसकी कुल लंबाई लगभग एक हज़ार छिहत्तर किलोमीटर है, छोटी सी नदी है, एक हज़ार छिहत्तर किलोमीटर है। और ये नदी केरा सीलादेही के पास महानदी में मिल जाती है, ठीक है। कहाँ पे मिलती है? केरा सीलादेही के पास महानदी में मिल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जोंक नदी, ठीक है। जोंक नदी, जोंक नदी महानदी की एक प्रमुख सहायक नदी है। इसका उद्गम उड़ीसा के सोनबेरा से होता है। कहाँ से होता है? उड़ीसा के सोनबेरा, सोनबेरा से इसका उद्गम है। और इसकी कुल लंबाई नब्बे किलोमीटर है, छोटी सी नदी है, नब्बे किलोमीटर इसकी लंबाई है। और ये सिबरी नारायण के निकट महानदी में मिल जाती है। ये भी सिबरी नारायण के निकट जो है वो महानदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है हमारी मांड नदी, ठीक है, मांड नदी। मांड नदी का उद्गम छत्तीसगढ़ के सरजू सरगुजा जिले के मैन पार्ट्स में होता है। कहाँ पे होता है? मांड नदी का उद्गम छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले के मैन पार्ट से होता है, ठीक है, सरगुजा जिले के मैन पार्ट से होता है। इसकी कुल लंबाई एक हज़ार एक सौ पचपन किलोमीटर है। कुल लंबाई जो है वो एक सौ पचपन किलोमीटर है। और इसका महानदी में संगम चंद्रपुर के निकट होता है। ये पूछा जाता है अक्सर कि इसका जो उद्गम सॉरी संगम है वो कहाँ होगा, तो चंद्रपुर के निकट होता है, ठीक है, महानदी में। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारी दामोदर नदी, इंपॉर्टेंट नदी है दामोदर, इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए दामोदर नदी की लोकेशन कहाँ है, आप देख लीजिए, ये है, ये दामोदर नदी आ रही है, ठीक है, यहाँ से ऐसे दामोदर नदी आ रही है और बे ऑफ बंगाल में गिरेगी ये आके। देखते हैं इसके बारे में। देखिए दामोदर नदी का उद्गम छोटा नागपुर के पठार के दोरी नामक स्थान से होता है। कहाँ से होता है? छोटा नागपुर पठार से होगा, दोरी नामक स्थान से होता है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। ये नदी 430 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए हुगली नदी में मिल जाती है। काय में मिलेगी? हुगली नदी में मिलेगी, ठीक है। तीन और कितना दूरी तय करती है? 430 किलोमीटर की, ठीक है। और इसकी सहायक नदियाँ गड़ी, कोनार, ठीक है, जमुनिया और तथा बराकर हैं। इस नदी को दामोदर नदी घाटी परियोजना के पूर्व बंगाल का शोक कहा जाता था। दामोदर नदी घाटी जो परियोजना है उससे पहले इसको क्या कहा जाता था? बंगाल का शोक कहा जाता था, क्योंकि यह पर क्षेत्र में भयानक बाढ़ की स्थिति पैदा कर देता था। ये जो नदी है वो भयानक बाढ़ की स्थिति पैदा कर देती कर देती थी। किससे पहले? दामोदर घाटी घाटी परियोजना से पहले, इसलिए इसको बंग, पूर्व बंगाल का शोक कहा जाता था, ठीक है।
बंगाल का शोक कहा जाता था। लेकिन इस परियोजना के निर्माण के पश्चात यह नदी बंगाल की वरदान साबित हो गई। मतलब जब ये परियोजना बन गई उसके बाद इसमें बाढ़ नहीं आई और ये बंगाल के लिए एक वरदान साबित हुई। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारी ब्राह्मणी नदी। ब्राह्मणी नदी, इसको देख लेते हैं कहाँ पे है, देख लीजिए आप। ब्राह्मणी नदी दिख रही होगी आपको यहाँ पे, दामोदर के ठीक नीचे ब्राह्मणी नदी है ये, ठीक है। ब्राह्मणी नदी यहाँ से ऐसे आ रही है और बे ऑफ बंगाल में गिरेगी ये। इसके बारे में देखते हैं। ब्राह्मणी नदी का जन्म दक्षिण कोयल तथा शंख नदियों के मिलन से होता है। दो नदियां हैं, कौन सी? दक्षिण कोयल और शंख नदी के मिलन से होता है। इसकी कुल लंबाई कितनी है? 418 किलोमीटर इसकी लंबाई है और अपवाह क्षेत्र लगभग उनतालीस हजार वर्ग किलोमीटर का है। यह एक ऋतु प्रवाह नदी है जो वर्ष भर में कुछ महीने तक ही बहती है, मतलब पूरे टाइम, पूरे साल नहीं बहती है, वर्ष में कुछ महीने ही बहेगी। और ये बैतरणी नदी के साथ बंगाल की खाड़ी पर एक डेल्टा नदी मुख बनाकर धा, धामरा के समीप समुद्र में विलय हो जाती है। ये महानदी की नदी तंत्र का भाग है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ये बैतरणी नदी के साथ बंगाल की खाड़ी पर एक डेल्टा नदी मुख बनाकर, मतलब डेल्टा बनाती है और धामरा नदी के समीप समुद्र में क्या हो जाती है, मिल जाती है। ये महानदी तंत्र, महानदी का एक नदी तंत्र है का उसका भाग है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी कृष्णा नदी, ठीक है। कृष्णा नदी इंपॉर्टेंट नदी है, पढ़ते हैं। कृष्णा नदी कहाँ है आप इसमें देख लीजिए। यहाँ पे आपको कृष्णा नदी मिलेगी, ये गोदावरी के नीचे आपको भीमा मिलेगी, भीमा के नीचे कृष्णा नदी मिलेगी ऐसे, ठीक है। ये कृष्णा नदी है आपकी, ठीक है, ऐसे जा रही है ये, ठीक है। लोकेशन देख लिया आपने, अब इसके बारे में देखते हैं। देखिए कृष्णा नदी दक्षिण भारत की एक महत्वपूर्ण और बड़ी नदियों में से एक है। इस नदी का उद्गम पश्चिम घाट के महाबलेश्वर के निकट से होता है। कहाँ से होता है? महाबलेश्वर के निकट से होता है, ठीक है। यह नदी लगभग 1400 किलोमीटर लंबी है, मतलब 1400 किलोमीटर लंबी है और इसका अपवाह क्षेत्र लगभग दो लाख उनसठ हजार वर्ग किलोमीटर है। नदी का प्रवाह क्षेत्र भारत के चार राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में होता है। कितने राज्यों से बहती है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, ठीक है। ये नदी पूर्वी घाट के पास दो धाराओं में बंटकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, ठीक है। ये नदी पूर्वी घाट के पास दो धाराओं में बट जाती है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, ठीक है। कृष्णा नदी की कुछ सहायक नदियां हैं, उनको देख लेते हैं एक एक करके। तो चलिए देखते हैं। कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है तुंगभद्रा, बहुत इंपॉर्टेंट नदी है तुंगभद्रा। ये नदी कृष्णा नदी की महत्वपूर्ण सहायक नदी है। इसका उद्गम पश्चिमी घाट के गंगा मूला नामक स्थान से कहाँ से होता है? गंगा मूला नामक स्थान से लगभग एक हज़ार एक सौ अट्ठानवे मीटर की ऊंचाई से होता है। एक हज़ार एक सौ अट्ठावन अट्ठानवे मीटर की ऊंचा मीटर की ऊंचाई से होता है। कहाँ पे? गंगा मूला नामक स्थान से। ठीक है, तुंगभद्रा नदी मूल रूप से तुंग और भद्रा नदी का संयुक्त रूप है। किसका रूप है? तुंग और भद्रा नदी का संयुक्त रूप है ये। कर्नाटक राज्यों के सी मोंग जिले से कुंडली के पास तुंग और भद्रा नदी का संगम होता है। इसी के बाद तुंगभद्रा नदी का जन्म होता है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। कर्नाटक राज्य के सीमोंग जिले से, जिले के कुंडली के पास तुंग और भद्रा नदी का संगम होता है। इसी के बाद तुंगभद्रा नदी का जन्म होता है। इसकी कुल लंबाई पाँच पाँच सौ इकतीस किलोमीटर है और अपवाह क्षेत्र इकहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर है। तेलंगाना के आलमपुर के पास कृष्णा नदी में मिल जाती है। तेलंगाना के आलमपुर के पास कृष्णा नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपकी भीमा नदी। ठीक है, भीमा नदी। भीमा नदी दक्षिण भारत की प्रमुख नदियों में से एक है तथा कृष्णा नदी की भी महत्वपूर्ण सहायक नदी है। इसका उद्गम पश्चिमी घाट के भीमा शंकर पर्वत श्रेणी से होता है। कहाँ से होता है? भीमा शंकर पर्वत श्रेणी से होता है। इसकी कुल लंबाई जो है वो आठ सौ इकसठ मीटर है। आठ सौ इकसठ मीटर जो इसकी लंबाई है और अपवाह क्षेत्र सत्तर हज़ार वर्ग किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियों में घोड़ नदी, सीना नदी और कांगनी, कांगनी नदी, भामा नदी और इंद्रायणी नदी, मुला मूठा नदी, नीर नदी प्रमुख हैं। ये आपको याद नहीं रखनी है, सिर्फ भीमा याद रखनी है और इसका उद्गम कहाँ से होता है ये आपको याद रखना है बस। ये नदी भारत के तीन राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना से होकर बहती है। महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना से होकर बहती है। इस नदी, ये नदी तेलंगाना राज्य में मंगनूर में लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर कृष्णा नदी में मिल जाती है। कहाँ पे मिलती है? मगनूर से लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर कृष्णा नदी में जाके मिल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपकी दूध गंगा नदी। ठीक है, दूध गंगा नदी। दूध गंगा नदी भारत के महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्य में बहने वाली नदी है, जो कृष्णा नदी की एक प्रमुख सहायक नदियों में से एक है। कौन कौन से राज्य में बहती है? महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्य में बहती है और कृष्णा नदी की सहायक नदियों में से एक है। इसका उद्गम कहाँ है, इसको देख लेते हैं। इसका उद्गम महाराष्ट्र के सिंधु दुर्ग जिले की पश्चिमी घाट की पहाड़ियों से होता है। सिंधु, सिंधु दुर्ग जिले की पश्चिमी घाट की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है। ये नदी पूर्व में बहते हुए कोल्हापुर जिले से होती हुई कर्नाटक के बेलगांव जिले में प्रवेश करती है। ठीक है, कोल्हापुर जिले से होती हुई कर्नाटक के बेलगांव जिले में प्रवेश करती है और ये इसका कृष्णा नदी में विलय हो जाता है। अंततः इसका कृष्णा नदी में क्या हो जाता है? विलय हो जाता है, कृष्णा नदी में मिल जाती है ये। नेक्स्ट है हमारी पंचगंगा नदी।
ये कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है जिसका उद्गम पांडली बुद्रुक गांव महाराष्ट्र से होता है। कहाँ से होता है? पांडली बुद्रुक महाराष्ट्र से होता है। इसकी कुल लंबाई लगभग 80 किलोमीटर है और ये महाराष्ट्र के कोल्हापुर जिले के नरसो नरसोबा बाड़ी नरसोबा बाड़ी के समीप कृष्णा नदी में मिल जाती है। कृष्णा नदी की सहायक नदियों नदियां हैं और भी, सॉरी, कृष्णा नदी की सहायक नदियां और भी हैं। इसमें घाट प्रभा, माल प्रभा, कोयना और बरना शामिल हैं। ठीक है, कृष्णा नदी की और भी कुछ सहायक नदियां हैं जिसमें घाट प्रभा, माल प्रभा और कोयना तथा बरना शामिल हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं अब। नेक्स्ट नदी है आपकी कावेरी। ठीक है, कावेरी नदी, इसको देख लेते हैं। कावेरी नदी आप मानचित्र में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे नीचे है ये, इस तरह से ये कावेरी नदी है। तो लोकेशन देख लिया आपने। नेक्स्ट देखते हैं इसकी थ्योरी। कावेरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र के कुर्ग जिले से लगभग 1341 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित ब्रह्मगिरी पर्वत से होता है। कर्नाटक के अतिरिक्त यह नदी तमिलनाडु राज्य में भी बहती है। ठीक है, तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? ब्रह्मगिरी पर्व ब्रह्मगिरी पर्वत से होता है और ये कर्नाटक के अतिरिक्त तमिलनाडु से भी बहती है। इसकी कुल लंबाई 805 किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र इसका अस्सी हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर है और ये तमिलनाडु में डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। तमिलनाडु में अपना डेल्टा बनाती है और बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। कावेरी नदी की कुछ सहायक नदियां हैं, उनको देख लेते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कावेरी नदी की सहायक नदियों को। इसमें पहले नंबर पे आती है आपकी भवानी नदी। यह नदी भारत के केरल राज्य के पश्चिमी घाट के नीलगिरी की पहाड़ियों से निकलती है। तो इसका उद्गम कौन सा कहाँ पे है? नीलगिरी की पहाड़ियों में इसका उद्गम होता है। इसकी कुल लंबाई 215 किलोमीटर है और यह नदी केरल के अलावा तमिलनाडु राज्य में भी बहती है। मतलब केरल में तो बहती है और साथ में तमिलनाडु में भी बहती है और कावेरी में अंततः मिल जाती है जाके। कौन सी? भवानी नदी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपकी नोयल नदी। नोयल नदी, ये नदी भारत के तमिलनाडु राज्य में बहती है। यह केरल की केरल की राज्य सीमा के समीप पश्चिमी घाट से उत्पन्न होती है। कहाँ से होती है? केरल के केरल की राज्य सीमा के समीप पश्चिमी घाट से उत्पन्न होती है। ठीक है, तो ये पश्चिमी घाट से उत्पन्न होती है यहाँ से। इसकी कुल लंबाई 180 किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र लगभग 3500 वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है अमरावती। ठीक है, सॉरी, अमरावती जो है इसकी सहायक नदी है, सहायक नदी है। इस नदी का उद्गम अन्नामलाई की पहाड़ियों से चिनार नदी और पाम्बार नदी के रूप में होता है। कहाँ होगा? अन्नामलाई की पहाड़ियों से इसका जो है उद्गम होता है और चिनार नदी और पाम्बार नदी के रूप में होता है, यानी इन दोनों नदियों के संगम से इस नदी का जन्म होता है। ठीक है, पाम्बार नदी और चिनार नदी के संगम से अमरावती का जन्म होता है। इसकी कुल लंबाई दो सौ बयासी किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र लगभग आठ हज़ार वर्ग किलोमीटर है और ये करूर नामक स्थान पर कावेरी नदी में मिल जाती है। करूर नामक स्थान पर कावेरी नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है आपकी पेनार नदी। ठीक है, इसको देखते हैं पेनार नदी को। यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे पेनार नदी कहाँ पे है, ये इस तरह से आ रही है और मिल जा रही है पेनार नदी। ठीक है, ये इसकी लोकेशन देख ली और बे ऑफ बंगाल में ये गिरेगी। नेक्स्ट देखते हैं, इस नदी को पेना और उत्तर पिनाकिनी नदी भी कहा जाता है। पेना नदी और उत्तर पिनाकिनी नदी के नाम से भी जाना जाता है इसको। इसका उद्गम कहाँ है? कर्नाटक और चिकबल्लापुर में, बल्लापुर जिले के नदी पहाड़ी से होता है। चिकबल्लापुर जिले के नदी पहाड़ी से होता है इसका उद्गम, कर्नाटक के। ठीक है, इसकी कुल लंबाई पाँच सौ सत्तानवे किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र पचपन हज़ार वर्ग किलोमीटर है और ये नदी आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले के पास बंगाल की खाड़ी में विलय हो जाती है। नेल्लोर जिले के बंगाल के खाड़ी के पास में विलय हो जाती है। इसकी सहायक नदी कौन कौन सी हैं? जयमंगली, कुंदेरू, संगेरू, संगीलेरू और चित्रावती, पापनी, चेरू प्रमुख है। नेक्स्ट है आपकी बैगई नदी। ठीक है, बैगई नदी को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सबसे नीचे जो है वो बैगई नदी है। ठीक है, ये इस तरह से बैगई नदी आ रही है ये, और बे ऑफ बंगाल में ये मिल जाएगी। तो देखते हैं बैगई नदी को अपनी। इस नदी का उद्गम भारत के तमिलनाडु राज्य के तेनी जिले के पश्चिमी घाट के बरुसुनाडु पहाड़ियों से होता है। कहाँ से होता है? बरुसुनाडु पहाड़ियों से होता है। इसकी कुल लंबाई दो सौ अट्ठावन किलोमीटर है और ये नदी तमिलनाडु में बहते हुए पाक जलसंधि में विलय हो जाती है। ठीक है, तो ये ऐसे बहती हुई पाक जलसंधि में मिल जाती है जाके। नेक्स्ट देखते हैं पेरियार, पेरियार नदी। पेरियार नदी के बारे में देख लेते हैं। पेरियार नदी केरल केरल राज्य के चोकमपट्टी मल्ला पहाड़ी जो कि केरल के चोक चोकमपट्टी मल्ला पहाड़ी जो कि केरल के पश्चिमी घाट में स्थित है, यह यहाँ से इस नदी का उद्गम होता है।
ठीक है, तो आपको याद रखना है। ये नदी पहाड़ी जो है चोकम पट्टी मल्ला पहाड़ी जो है, यहाँ से इसका उद्गम होता है और ये केरल राज्य केरल राज्य की सबसे लंबी और बड़ी नदी है, इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाती है, आपको याद रखना है। केरल की जो सबसे लंबी और बड़ी नदी है वो पेरियार नदी है। इसकी कुल लंबाई लगभग 244 किलोमीटर है और ये नदी केरल के अतिरिक्त तमिलनाडु राज्य में भी बहती है। पेरियार नदी का विलय वेम्बनाड झील अरब सागर में हो जाता है। इसका जो विलय है वो कहाँ होता है? वेम्बनाड झील के अरब सागर में हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपकी बेलार नदी। बेलार नदी इसको देख लेते हैं। बेलार नदी का उद्गम तमिलनाडु सेलम जिले के सेवराय पहाड़ी से होता है। सेवराय पहाड़ी से इसका उद्गम होता है। ठीक है, और इसकी लंबाई जो है वो 150 किलोमीटर है। अपवाह क्षेत्र इसका 7000 वर्ग किलोमीटर है। और इस नदी का ये नदी जो है बंगाल, बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में विलय हो जाती है। ठीक है, कहाँ पे? कुंडूलोर जिले के पा, पारंगी पेट्टई नामक स्थान पर जो है बे ऑफ बंगाल में विलय हो जाती है, मिल जाती है। ठीक है, तो ये कुछ नदियाँ थीं जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ थीं, तो हमने इनको देख लिया, सारी लगभग सारी नदियों को देख लिया। ठीक है, और तो हमारी ये जो नदियाँ हैं वो कंप्लीट हुई। हमने तीन नदी हिमालयी क्षेत्र की देखी, ठीक है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। और ये जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ बच रही थी कंप्लीटली हमने इनको देख लिया है। तो आज की ये वीडियो जो है वो यहाँ पे समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।